लो दोस्तों नमस्कार आपको अपने टेकनिकल ब्रच चनल अपका स्वागत है दोस्तों यहां पर देख सकते हैं इमेजोन के तरफ से एक बॉक्स प्राप्त हुआ है जिसमें हमें लाइट 100 Wat का सोलर लाइट के साफ मोशन सेंसर वाला LED हमें में नेखने को मिलेगी जिसकी मैं On星 करूंगा और आपको बताऊंगा कि क्या आपको यह लेना चाहिए के नहीं लेना चाहिए कि यह दोस्त ूजोय तो । segundo । यह हो bho बॉक्स के अंदर से हमें ऐसा निकला यहां पर लिखा है इसके अंदर पानी जा सकता है यहां पर देख सकते इधर बात करो तो यहां पर देख सकते यहां पर देख सकते इंट्रोडक्शन डिस्टेंस यानि तीन से पांच मीटर के अंदर में जो भी बंदा यहां पर आएगा उसको मतलब कि यह लाइट जला के देदेगा और यहां पर क्वांटिटी यहां पर सौ एलीडी इसके अंदर लगा हुआ है और यहां पर देख सकते इधर भी कुछ नहीं है और इधर देख सकते हैं कुछ नहीं है तो चलिए इसको खोलते हैं और फिर आपको दिखाते हैं यह दिखाते हैं यह देख के- अंदर दोस्तों आपको ये पैटरी इसके अंदर जो लगी है वो चार्ज होगी उसके बाद ये ये motion sensor ये है ठीक है इसके पांच से तीन से पांच मीटर के दूरी पे जो भी बंदा या कुछ भी हल चल होगा तो ये अटोमेटिक जल जाएगा तो ये setting कैसे करेंगे इसके बारे में बताऊंग और यह यहां पर company mention करती कि waterproof है लेकिन मैं बता दे रहां यह waterproof नहीं है यह देख सकते हैं मतलग भूल के भी आप इसे पानी में मत भींग होईएगा नहीं तो खराब हो जाएगा आपका और यहां पर देख सकते देखते हैं solar integration वाल लेंप यहां पर कुछ user manual है पढ़ना चाह दोस्तों चलिए इसकी testing कर लेते हैं क्या यह light जल रही है कि नहीं तक आप इते light है दोस्तों तो यहां पर करना होगा solar plate पे यहां पर हमें अंधेरा करना होगा जैसे अंधेरा करेंगे और यह बटन दबा देखौन ह देंगे तो यह जल रहा है निया और यह आपर देख घं अदेरा करूंगा तaison l recent ख्रों करें ग도 के या रात होगा तो अघिक 5 जलेगा कि नहीं जलेगा तो अभी तो यहाँ पे देख सकते हैं लाइट है तो सब छे पहले मैं अपने नाट उफ करूंगा इसको आ और करने के लिए यहाँ एक बटन है इसे एक बार प्रेस कर देंगे उसके बाद यह on हो जाएगा ओके तो मैं यहाँ पर प्रेस कर दिया हूं यह on है तो चलिए यहाँ से light off करता हूं यह देखिए जल गया और यहाँ पर मैं अभी movement कर रहा हूं इसलिए जल रहा है और मैं यहाँ पर कोच दिर movement नहीं करूंगा तो यह automatic बंद हो जाएगा कर देखिए मैं यहाँ पर movement नहीं कर रहा हूं रुकाओ चिपचाप देखता हूं यह बूत रहा है कि नहीं इस देखिए दोस्तों यहां पर भूत गया, और कैसे ही मैं थोड़ा हाथ उठाऊंगा एधर-उधर करूंगा, तो यह जलने लग जाएगा, यह देखिए, हाथ उठाया और यह देखिए जलने लग गया, तो दोस्तों इस तरह से यह काम करता है, यहां पर जो सीवच दिया ह यह देखिए आप फिर से मैं चेक करा दो यहां दो शीवच दिया हुआ है इसी एक बार अगर फिर से मैं प्रेस करूँगा तो यह देखिए यहां पर तीन मोड दिया है आप डिरेक्ट भी जला सकते हैं और आप मतलब की मोसन वाला भी कर सकते हैं तो यहां पर देख सकता है अब पूरी तरह बंद हो गया है और यहाँ पर मैं एक बार फिर प्रेस करूंगा तो यह देखिए जलने लग गया और मैं यहाँ पर कुछ दिरवेट करूंगा तो यह आटोमेटिक बंद हो जाएगा और यहां पर चाहूंगा तो यह देखिए बंद हो जाएगा बूत जाएगा आटोमेटिक देख रहा है न तो इस तरह से आप इस यह मतलब की यूज में ले सकते हैं तो दोस्तों चलिए अब बात कर लेते हैं इसकी बैटी बैकप की तो यहां पर जो सौर पर लेट आपको दिखाए दे रहा है इस पर अगर दोर से धाई घंटे तक अगर सौर का प्रकास अगर इस पर आ रहा है तो आपका यह बैटी फूल चार्ज हो जाएगी फूल चार्ज हो जाने के बाद अगर आप मोसन वाले सेंसर में रखते हैं यानि कि आटोमेटिक जो से आधा घंटा तक ही चलेगी मैं इसको चेक किया फिर आपको बता रहा हूं ओके तो अगर आप इसे सेट करना चाहते हैं तो ऐसे जिमान के चलिए जो दिवाल है तो ऐसे आप सेट कर सकते हैं अहां पर ओके तो उमीद करता हूं दोस्तों वीडियो अच्छा लगा इससे जूरी और कोई क्यूरी हो तो जरूर नीचे कमेंड कर दिजिएगा मैं इसका पर्चेस लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स वीडियो में